दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपना channel I N D Hindi tech में। दोस्तों देखते ही देखते signal एप्लीकेशन की डाउनलोड बहुत हो चुकी है, जो कि आप देख सकते हैं 50 मिलियन प्लस डाउनलोड हो चुकी है signal एप्लीकेशन। यानी कि सब जो है व्हाट्सएप से स्विच कर रहे हैं signal एप्लीकेशन पर। ज़्यादातर लोग जो है व्हाट्सएप को छोड़ना चाहते हैं और signal एप्लीकेशन को इस्तेमाल करना चाहते हैं, क्योंकि व्हाट्सएप से ज़्यादा प्राइवेसी signal एप्लीकेशन पर देखने को मिलती है और यहाँ पर वीडियो कॉल और ऑडियो कॉल की क्वालिटी जो है व्हाट्सएप से कई गुना बेहतर है। यदि आप signal एप्लीकेशन का बीटा ज्वाइन नहीं किए होंगे तो आप जो है गूगल प्ले स्टोर से अभी ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि सब कोई अभी जो है काफ़ी आसानी से ज्वाइन कर सकता है। आज हम इस वीडियो में बताएंगे कि signal एप्लीकेशन पर आप अपना chat backup कैसे बना सकते हैं। जी हाँ, इसके लिए आपको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ता है। सबसे पहले signal एप्लीकेशन को ओपन करिए। ओपन करने के बाद यहाँ पर जो भी चैटिंग वगैरह हुए रहेंगे वो आपको नज़र आ जाएंगे। आपको यहाँ पर करना क्या है कि ऊपर आपको एक ऑप्शंस दिखेगा जो कि थ्री डॉट वाला, तो इस वाले ऑप्शंस पर क्लिक करना होगा। इस वाले ऑप्शंस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर सेटिंग्स वाला ऑप्शंस दिखेगा, तो आपको सेटिंग्स वाले ऑप्शंस पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर चैट्स वाला ऑप्शंस दिखेगा, तो चैट वाले ऑप्शंस पर क्लिक करना है। चैट वाले ऑप्शंस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर बैकअप लिखा हुआ मिलेगा, जो कि यहाँ पर chat backup की ऑप्शंस मिलेंगे। आप यहाँ पर signal एप्लीकेशन पर chat backup जो है ईमेल एड्रेस पर नहीं बल्कि एक्सटर्नल स्टोरेज में लगा सकते हो। जी हाँ, व्हाट्सएप पर आप लोगों को chat backup करने की ऑप्शंस मिलता है, जहां पर आप जो है ईमेल एड्रेस के मदद से ड्राइव में बैकअप बनाते हो और फिर रीस्टोर करते हो। लेकिन यहाँ पर आपको एक्सटर्नल स्टोरेज में बनाना होगा, क्योंकि यहाँ पर वही ऑप्शंस है आपके डिवाइस में ही सेव होगा। तो यहाँ पर chat backup वाले ऑप्शंस पर क्लिक करना है। यहाँ पर जो है टर्न ऑन वाला ऑप्शंस मिलता है, इस वाले ऑप्शंस पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये बोल रहा है कि आप जो है एक फोल्डर को सिलेक्ट करिए। आप चाहो तो एक नया फोल्डर भी बना सकते हो अपने फ़ोन में। तो यहाँ पर चूज फोल्डर की ऑप्शंस मिलेंगे, इस वाले ऑप्शंस पर क्लिक करके आप यहाँ पर एक फोल्डर को सिलेक्ट कीजिए जिसमें आप chat backup बनाना चाहते हैं। अगर आप कोई नया फोल्डर ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर प्लस वाले ऑप्शंस मिलेंगे, इस वाले ऑप्शंस पर क्लिक करिए। यहाँ पर फोल्डर का नाम लिखिए, जैसे यहाँ पर हम फोल्डर का नाम लिख देते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर ओके करते हैं। चलिए ओके कर दिए। ओके करने के बाद यहाँ पर यूज़ this folder की ऑप्शंस मिलता है, इस वाले ऑप्शंस पर क्लिक कर देंगे और अलाउ कर देंगे। अलाउ करने के बाद दोस्तों यहाँ पर इस प्रकार के इंटरफेस नजर आएंगे। यहाँ पर दोस्तों बताया गया है कि बैकअप को रिस्टोर करने के लिए आपको यहाँ पर कुछ पास फ्रेज दिया गया है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर ये रहेगा तभी आप लोग जो है चैट का जो बैकअप बनाओगे उसे आप रिस्टोर कर सकते हो। तो यहाँ पर आप लोगों को चेक बॉक्स पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद इनेबल बैकअप वाले ऑप्शंस पर क्लिक करना होगा।
अब यहाँ पर क्रिएट बैकअप की ऑप्शंस मिलेंगे, जहाँ पर क्लिक करके आप यहाँ पर बैकअप बना सकते हैं। इस प्रकार से बैकअप क्रिएट हो चुका है। यहाँ पर आपको बैकअप फोल्डर भी बताया जाएगा। आप लोगों को जब भी बैकअप बनाना होगा यहाँ पर क्रिएट पर क्लिक करके आप आसानी से बैकअप बना सकते हो। जब भी आपको ज़रूरत है बैकअप बनाने का तब वहाँ पर क्लिक करोगे, आपका chat backup बन जाएगा। अगर आप इसे ऑफ रखना चाहते हैं तो टर्न ऑफ पर क्लिक करके आप इसे ऑफ भी कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि आप जो है signal एप्लीकेशन का जो chat backup बनाओगे उसे आप रीस्टोर कैसे कर सकते हैं, तो चलिए ये भी बता देते हैं। देखिए दोस्तों, जब कभी आप signal एप्लीकेशन से लॉग आउट होते हैं या फिर डिवाइस चेंज करते हैं तो याद रहे कि आपके पास वह फोल्डर होना चाहिए जिसमें आपने बैकअप बनाया है, तभी आप जो है रीस्टोर कर पाइएगा। या फिर आप जो है लॉग आउट करते हैं या फिर एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल करते हैं और फिर से उसी डिवाइस में आप लॉगिन करने जाते हैं, उस समय आप जो भी बैकअप बनाए रहोगे उसे आप रीस्टोर कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर रीस्टोर बैकअप का ऑप्शन मिलेगा। सबसे पहले ही इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना रहेगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर कंटिन्यू वाले ऑप्शंस पर क्लिक करके अनुमति आप चाहो तो कॉन्टैक्ट का दे सकते हो, तो यहाँ पर हम अलाउ कर देते हैं। अलाउ करने के बाद यहाँ पर चूज बैकअप की ऑप्शंस आती हैं, जहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये डायरेक्टली आपको फोल्डर में लेकर जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं चैट का बैकअप बन चुका है, जो कि दो बार हमने बैकअप बनाया था क्लिक करके। तो यहाँ पर हम पहले वाले ऑप्शंस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर रीस्टोर बैकअप पर क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पर बैकअप का पास फ्रेज जो आपको मिला था वो आपको यहाँ पर डालना रहेगा। तो चलिए हम डाल देते हैं फटाफट। एक बार फिर से मैं आप सभी को बता दूं कि इसका स्क्रीनशॉट आप जरूर खींच कर रखिएगा या फिर कहीं पर नोट करके आप जरूर रख लीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर हमने एंटर कर दिया है। एंटर करने के बाद रीस्टोर वाले ऑप्शंस पर क्लिक करते हैं। रीस्टोर कंप्लीट हो चुका है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों बताया गया है कि आप अगर एक नया बैकअप बनाना चाहते हो या फिर बैकअप को जारी रखना चाहते हो तो आप अपना फोल्डर को यहाँ पर चूज कीजिए। तो आप अपना फोल्डर को यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं या फिर एक ही फोल्डर में आप जो है बैकअप बना सकते हो। और एक बार फिर से मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि यहाँ पर पास फ्रेज का आप स्क्रीनशॉट जरूर खींच कर रखिएगा, जो कि टोटल के टोटल आपको यहाँ पर जो नंबर दिया गया है वो आपको एंटर करना पड़ेगा रीस्टोर करने के लिए। यह आपको वहां मिलता है जहां पर आप जो है बैकअप के लिए फोल्डर बनाने जाते हो, वहां पर आपको ये मिलता है, जो कि मैंने आपको बता दिया है। अगर आप यहाँ पर जो है यहाँ से अपना फोल्डर चूज नहीं करना चाहते हैं तो आप नॉट नाउ वाले ऑप्शंस पर क्लिक कर सकते हैं। तो फाइनली आपका जो रीस्टोर रहेगा वो कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आप अपना मोबाइल नंबर एंटर करिए जिससे आपने अकाउंट बनाया है। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद इस मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा जो कि ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगा इस प्रकार से। तो यहाँ पर ऑटोमेटिक फिलअप हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर आपको पिन डालना रहेगा। हम आपको बता दें कि जब आप पहली बार अकाउंट बनाओगे तो यहाँ पर पिन क्रिएट करने का ऑप्शंस मिलेगा। उसके बाद जो भी पिन आप अपने अकाउंट पर बनाए रहोगे ना, वह यहाँ पर एंटर करने की ऑप्शंस मिलेगा और एंटर करके आप आगे बढ़ सकते हो। उसके बाद आपको नेक्स्ट करना रहेगा। नेक्स्ट करने के बाद आप देख सकते हो इस चैट का हमने बैकअप बनाया था, वह चैट ऑटोमेटिक आ चुका है और यहाँ पर ये स्टोर करने के बाद ये ऑटोमेटिक आ जाता है, जो कि आप देख सकते हो। इसी चैट का हमने बैकअप बनाया था और सेम टू सेम इसी प्रकार से आ चुका है रीस्टोर करने के बाद। अगर आप रीस्टोर नहीं करोगे तो यहाँ पर चैट लिस्ट में से सारा कुछ गायब रहेगा, एक भी मैसेज आप लोगों को दिखाई नहीं देगा। तो इस वीडियो में हमने आपको signal एप्लीकेशन के बारे में बताया कि आप signal एप्लीकेशन के chat backup कैसे बना सकते हो और कैसे रिस्टोर कर सकते हो। उम्मीद करेंगे कि आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और इसी प्रकार के वीडियो प्राप्ति के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों फिर एक नए वीडियो में, हमें दीजिए इजाजत, तब तक के लिए गुड बाय।